सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी के लिए एक बड़ी राहत आई। देश की सबसे बड़ी अदालत ने राहुल गांधी के लिए जो तात्कालिक सबसे बड़ा संकट था उससे उन्हें मुक्ति दिला दी। मानहानि मामले में राहुल गांधी को अधिकतम सजा हुई थी दो साल की, जिसके चलते उनकी संसद की सदस्यता चली गई, जिसके चलते वो अगला चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने उस स्थिति को पलट दिया, दोष सिद्धि पर रोक लगा दी और एक बड़ा सवाल खड़ा कर दिया कि ट्रायल कोर्ट ने ये नहीं बताया जब राहुल गांधी के लिए सजा सुनाई कि वो इस मामले में अधिकतम सजा क्यों दे रहा है। कोर इश्यू सुप्रीम कोर्ट के पास ये था जिस पर कोर्ट ने सबसे ज्यादा तवज्जो दी और उसके बाद फिर कोर्ट ने राहुल गांधी के लिए रियायत का ऐलान कर दिया। जब कोर्ट ने ये टिप्पणी की थी, आज जब बहस चल रही थी कि हम ये समझना चाहते हैं कि राहुल गांधी के मामले में अधिकतम सजा क्यों दी गई, तभी ये लगने लगा था कि कोर्ट इस मामले में राहुल गांधी को राहत देगा। कांग्रेस के लिए ये एक बूस्टर डोज है। कल ही आपने देखा होगा राहुल गांधी ने हलफनामा जो दिया था सुप्रीम कोर्ट में, उसमें कहा था कि हम माफी नहीं मांगेंगे। कोर्ट से ये तो अपील की थी कि हमारी सजा कम की जाए, लेकिन उनका था हम माफी नहीं मांगेंगे। इसके बाद आज उनको राहत मिल गई। कांग्रेस में उत्सव सा माहौल स्वाभाविक हो गया। पार्टी के मुख्यालय में भी ढोल नगाड़े बज रहे हैं, बजने भी चाहिए। और राहुल गांधी अब फिर से चुनाव लड़ पाएंगे 2024 का, उनकी सदस्यता बहाल हो जाएगी अभी के लिए। यानी वो जो एक संकट था कि क्या 24 में राहुल गांधी फ्रेम से बाहर होंगे, वो संकट फिलहाल टल गया, हट गया। अब फैसला होगा जनता की अदालत में जीत हार का। आ, कानूनी से जो सदस्यता गई थी वो कानून से ही मिल जाएगी, कानूनी फैसले से ही मिल जाएगी। लेकिन 24 में सदस्यता मिलेगी कि नहीं मिलेगी ये तय करेगी जनता। और अब भारतीय जनता पार्टी को भी अपनी रणनीति पर मुझे लगता है कि पुनर्विचार करना होगा, देखना समझना होगा कि नई परिस्थितियों में कांग्रेस पर आक्रमण करने के लिए उसको क्या, किस ढंग के नए तर्क जुटाने होंगे। और कांग्रेस इस फैसले के बाद जो मुझे लगता है कांग्रेस का गठबंधन में भी और ज़्यादा आत्मबल के साथ कांग्रेस वहाँ दिखेगी, जो उनका अपना अलायंस बना है बेंगलोर में, जो जन्मा है इंडिया, जिसमें कुछ लोग कहते हैं भाई डॉट लगाइए तब बोलिए, तो उस अलायंस में भी कांग्रेस की आवाज़ में थोड़ा वजन पैदा होगा विद इन the alliance. जनता के जनादेश के संदर्भ में, जनता के संदर्भ में, जनता के जनता की अदालत में मुझे नहीं लगता कि इससे कोई बहुत फर्क पड़ता है। आ, हाँ, ये ज़रूर है कि जो कांग्रेस अभी तक ये जो प्रचार कर रही थी कि भारतीय जनता पार्टी ने जानबूझकर राहुल जी को संसद से बाहर करा दिया, क्योंकि एक मानहानि के मामले में उनको सजा हुई थी, वो बाहर गए थे, उनकी सदस्यता खत्म हुई थी। वो किसी पार्टी का मसला नहीं था, लेकिन कांग्रेस ने उसको इस ढंग से कैंपेन किया था कि भारतीय जनता पार्टी की टॉप लीडरशिप ने राहुल गांधी के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी की और उनको प्रताड़ित करने के लिए, अपमानित करने के लिए, और वो संसद में ना बोल पाए इसलिए उनको बाहर कर दिया। अब वो बात खत्म हो जाएगी, वो कैंपेन खत्म हो जाएगा कांग्रेस का, आओ जी बोलो संसद में। तो इम्तिहान इनका भी अभी बढ़ बाकी है। आप तो संसद में रहेंगे, चुनाव भी लड़ पाएंगे, फिर आइए आपका तेवर भी टेस्ट हो जाएगा, कलेवर भी टेस्ट हो जाएगा। तो कुल मिला के, और एक और भी बात है, मुझे लगता है कि मानहानि के मामलों में, आपराधिक मामलों की बात मैं नहीं कह रहा, मानहानि के मामलों में अधिकतम सजा दो वर्ष की। अब देने से पहले स्थानीय अदालतें और हाई कोर्ट सोचेंगे जरूर, आज के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद और सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणियों के बाद। आज जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है और जो टिप्पणियां की हैं, वो निर्णय और वो टिप्पणियां इस मामले में नजीर बनेंगी। क्योंकि अभी तक भारत में आमतौर पर आम मानहानि के मामलों में होता यह था कि कुछ कुछ समय मुकदमा चलता था, फिर माफीनामा हो जाता था। जिस पर आरोप होता था वो चिट्ठी लिख के माफी मांग लेता था, दूसरा पक्ष कहता था भाई हमने माफ किया, कोर्ट कहता था चलो जी मुकदमा खत्म। ये पहला मामला था जिसमें ऐसी स्थिति नहीं बनी। तो कोर्ट ने इस सवाल, सुप्रीम कोर्ट ने इस सवाल को बहुत मजबूती से उठा दिया कि दो साल की सजा क्यों, ये सजा अधिकतम ही क्यों को। और जब देश की सबसे बड़ी अदालत ये सवाल उठा दे तो मुझे लगता है बाकी जो लोकल कोर्ट्स हैं वो और हाई कोर्ट्स, उनके लिए भी एक अनकहा संदेश होता है कि मानहानि के मामलों में सजा सुनाते समय और ज़्यादा सतर्क रहें स्थानीय अदालतें, और ज़्यादा सजग रहें। राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट से मिली राहत के राजनीतिक मायने क्या हैं, इससे कांग्रेस को कितना फ़ायदा होगा, क्या कांग्रेस 24 के चुनाव में इस फैसले का लाभ उठा पाएगी, और इस फैसले के बाद अब भाजपा की रणनीति कितनी बदलेगी, कैसे बदलेगी?